हेलो फ्रेंट एक मैसेज जो लगातार मुझसे पूछा जा रहा है क्योंकि रिजल्ट पीपेस्ट की आ गई है और बहुत सारे स्टुडेंट हैं जो एक नंबर दो नंबर से फेल कर गया है क्योंकि कड़ी कटप बहुत जादा चला गया है इस कारण से बहुत सारे ऐसे लिए एक जो मन में पसो पेश चला रहा था कि क्या सीशेट आएगा कि नहीं एक तो वैसे ही ऑप्षण ने परिशान कर रखा है यह जो सारा तिक्रम भाजी होड़ा है जो तिक्रम भाजी कहेंगे वीपेसी का यह यह ऑप्षण के कारण हो रहा है एक तो उससे अपने डिर स्कार्डण कितना मेहनत करता है कितना उमीद के साथ कितनी में कशाए को वीपेसी के उपषण क逗ोष इसको कह सकते हैं उपर से नीमचाछे वाली स्थिती ठी किव אז change होडा है लेकिन अभी जो रिजल्ट आय रहा है उसके नीचे लाश्ट में कॉलम में एक लाइन लिखा हुआ है कि सबके पास रिजल्ट होगा ही पीडिएफ का आप वहाँ से देख सकते हैं यह लिखा हुआ है कि विपेसी 64 की मुख्य परिक्षा की स्लेवर्स पुछ ऐसे ही लाइन है और आगामी परिक्षा की प्रारंबिक और मुख्य परिक्षा की स्लेवर्स अपलोडेट है यानि अपलोडेट है इट मिंस यह दिखा रहा है कि आने वाले जो 65 की एक्जाम है उसके अंदर चेंजस सायद नहीं होगे उसका जो ऑफिसियल पीडियेफ है रिजल्ट का उसके और आगामी प्रारंबिक और मुख्य परिक्षा की जो अपलोडेट है और उपलोड के आवा से वह ही पुराना を से जो पहले से इसलिए इसलिए हम लोग यह उसका मतलब यह निकल के आता है कि कि हागामी परिक्षा मतलब जो आने वाले एक्जाम है वो 65 एक्जाम है 65 वीपेसी का पेपर होगा उसके अंदर स्लेबस चेंज नहीं होगी और उसका मेंस का स्लेबस वो भी चेंज नहीं होगी और निगेटी मार्किंग भी नहीं आएगा तो यह एक राहत देने वाली खबर है वीपेसी के तरब से एक राहत देने वाली खबर है कि कम से कम सी सेट नहीं आ रहा है क्योंकि एक तो ई-option के परिशानी और उसके उपर निगेटी मार्किंग करेला और नीम चड़ा वाले स्थिती हो जाती स्टुएंट और कितना परिश के लिए अभी जो दौर चले उसके अंदाजा लगाना भी काफी मुस्किल काम है तो यह एक मैसेज था जो मुझे आपको देना था क्योंकि अब सीधी बात है जो बाहर है वह यही जा रहे है कि आगे क्या जो भी चीज़े आड़ी है मेरे पास इमेज या फोन के रूप में वह लगातार ही आता जा रहा है इसाथ 65 को स्लेवर्स का तो इसलिए इसलिए अप्डेट कर देना चारहूं कि वीपेसी के ने बचा लिया है एटलिस्ट कि 65 में स्लेवर्स चेंड नहीं होगा यही अप्डेट देना था आपको और जो ग्रुप बना दिया गया उस कोज आनिक शेट